हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ITI guideline में। मैं हूं Ram Vyas Yadav. जैसा कि दोस्तों इसका पहले मैं आपका जो क्वेश्चन हो चुका था 175 तक क्वेश्चन हो चुका था। आज मैं 176 से क्वेश्चन करवाऊंगा, जो कि आपका निमी पैटर्न से जो पीडीएफ जारी किया गया है, जिससे सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो विद्यार्थी आप लोग बने रहिए, वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखिएगा, जिससे कि पूरा क्वेश्चन आप लोग पढ़ सकें और एग्जाम में उस क्वेश्चन कोई भी आए तो आपसे छूट ना सके और अच्छे नंबर से आप पास कर सके दोस्तों। तो चलिए फटाफट, देर किस बात की, क्लास को शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों कहना चाहता हूं कि चैनल पे जो भी नए विद्यार्थी होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ ले सके दोस्तों। तो आइए क्लास को 176 से शुरू करते हैं। 176 नंबर जो क्वेश्चन है हमारा, देख सकते हैं कि जंग और घर्षण के लिए कौन सी सीट धातु अत्यधिक प्रतिरोधी है। ऑप्शन आपका सामने है तांबा, काला लोहा और जो दो ऑप्शन मैं दिखा रहा हूं आपको यहाँ पे एल्युमिनियम, जस्ता लोहा। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा हमारा एल्युमिनियम। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि नियमित षट्भुज के फ्लैट से फ्लैट तक का साइज की गणना करने का सूत्र क्या है? क्या है क्वेश्चन? नियमित षट्भुज के फ्लैट से फ्लैट तक का साइज की गणना करने का सूत्र क्या है? ऑप्शन आपका सामने है 2a, √2a, √3a, 3a। तो कौन सा सूत्र है? अगर आपको याद है तो फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए और बताइए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा दोस्तों वो होगा √3a। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि सीट मेटल वर्क में स्टेक का क्या उपयोग है? सीट मेटल वर्क में स्टेक का क्या उपयोग है? ऑप्शन आपका सामने है rest of work, supporting piece, तेज करने, फोल्डिंग स्पेस। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा supporting piece. Option number B हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि शोल्डर की सामग्री मटेरियल क्या है? शोल्डर की सामग्री मटेरियल क्या है? ऑप्शन आपका सामने है वेल्डिंग रॉड, सिंथेटिक तत्व, शुद्ध धातु या मिश्र धातु, गैर धातु तत्व। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा दोस्तों वो होगा option number C, pure material of alloy, यानी शुद्ध धातु या मिश्र धातु। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि स्टील की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है ammonium chloride, zinc chloride, resin, paste. तो क्या राइट आंसर होगा? आप लोग फटाफट बताइए क्या राइट आंसर होगा। स्टील की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, पढ़िए और बताइए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा aluminium chloride. Option number A हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, एल्युमिनियम क्लोराइड। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन, अगर आप लोग के लिए क्वेश्चन नॉलेजेबल होगा तो फटाफट वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए दोस्तों। चलिए क्वेश्चन है कि ग्रोवर का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन आपका सामने है। क्वेश्चन क्या है? ग्रोवर का उद्देश्य क्या है? सीम को रिलीज करना, सीवन को कंप्रेस करना, और अगला ऑप्शन है जो मैं आपको दिखाता हूँ, ऑप्शन है सीम को क्लोज और लॉक करना, सीम ऑपरेशन के दौरान स्ट्रेस से राहत। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा सीम को क्लोज और लॉक करना। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि रिवेट के निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री क्या है? रिवेट के निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री क्या है? ऑप्शन आपका सामने है रबर, कृत्रिम, हार्डन स्टील, माइल्ड स्टील। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा माइल्ड स्टील। रिवेट के निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री क्या है? Mild steel. Option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन लॉन्ग है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मैं ऊपर नीचे करके आपको दिखाऊंगा जहां तक नजर नहीं आएगा। क्वेश्चन है कि रिवेट में एक्स के रूप में चिन्हित भाग को पहचानिए। ठीक है, एक ये क्या है फिगर, एक रिवेट का फिगर बना हुआ है। इस रिवेट का फिगर में जो भाग बना हुआ है और यहाँ से यहाँ से दर्शा करके इसको जो एक्स से दर्शाया गया है, इस भाग का नाम क्या है? चलिए ऑप्शन की ओर चलते हैं। क्या ऑप्शन है? टेल, बॉडी, हेड, व्यास। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा क्या होगा? फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। ये भाग जो हमारा है बॉडी है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि पिघला हुआ शोल्डर के साथ धातु के क्षेत्र के कवर करने वाले ऑपरेशन का नाम क्या है? पिघला हुआ शोल्डर के साथ धातु के क्षेत्र को कवर करने वाला ऑपरेशन का नाम क्या है? ऑप्शन आपका सामने है पिकलंग, स्वगिंग, सिमिंग, टिनिंग। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा टिनिंग। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, टिनिंग, ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा कि भारी संरचनात्मक कार्य में किस रिवेट का उपयोग किया जाता है। भारी संरचनात्मक कार्य में किस रिवेट का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन आपका सामने है pan head rivet, span head rivet, counter sink rivet, conical head rivet. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा pan head rivet. Option number A हमारा correct answer right answer. Question को और ऑप्शन को बढ़िया तरीके से सुनिएगा या फिर पढ़िएगा, तभी आप आंसर दीजिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। स्पेन हेड रिवेट का सपोर्ट करने वाला टूल का नाम क्या है? स्पेन हेड रिवेट का सपोर्ट करने वाले टूल का नाम क्या है? Dolly, drift, rivet set, rivet snap. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा डॉली। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। स्नैप हेड रिवेट का सपोर्ट करने वाला टूल का नाम है डॉली। चलिए याद करिएगा सभी विद्यार्थी। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ। हाँ चलिए ठीक है। क्वेश्चन है, दिखाए गए रिवेटिंग दोष का नाम बताइए। ये जो क्या है, ये भी एक रिवेट दिखाया गया है, इसमें दोष क्या है, दोष पूछ रहा है। तो चलिए ऑप्शन की ओर चलते हैं। क्या है? प्लेटों के अनुचित जुड़ाव, प्लेटों के बीच में बर, रिवेट के सिरा के सैंक के साथ केंद्रित नहीं है, रिवेट के सिरा फ्लैट के लंबवत नहीं है। तो ये जो रिवेट किया हुआ है, रिवेट जो हमारा है ये दोनों तरफ क्या है, ज्वाइंट किया हुआ है। तो दोष इसमें क्या है, कौन सा कारण है भाई दोष, इसमें त्रुटियां क्या है? तो राइट आंसर करेक्ट आंसर हमारा जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी रिवेट का सिरा सैंक के साथ केंद्रित नहीं है। ये देखिए यहाँ पे जो हमारा जो ये ज्वाइंट जो किया गया है, ये जो ये भाग और ये भाग जो दिया गया है, ये यहाँ से हमारा केंद्रित बीचों बीच नहीं है, वही हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि शीट मेटल में किस उपकरण का उपयोग एक बड़े व्यास का एक सर्कल या चाप बनाने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है spring compass, trammel, wing compass, साधारण कंपास। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा ट्रेमल। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। क्या होगा? ट्रेमल। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि शेयरिंग करते समय सीट धातु के नीचे की तरफ बर क्यों बन जाता है? शेयरिंग करते समय सीट धातु के नीचे की तरफ बर क्यों बन जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, क्लियरेंस ना होने के कारण, हार्डनेस हार्डनेड धातु के कारण, बल में वृद्धि के कारण, अत्यधिक क्लियरेंस के कारण। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, अत्यधिक क्लियरेंस के कारण। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन को मैं आपको दिखा रहा हूँ। चलिए क्वेश्चन को और मैं ऊपर नीचे करके दिखा दूंगा आपको। क्वेश्चन है कि भाग एक्स का नाम क्या है? इस जो टूल्स एक है, मशीन है, उसका एक्स का भाग जो है नाम जो दिया हुआ है वो क्या है? ये क्या है? मेटल काटने वाला है, ठीक है। तो आप एक्स वाला भाग को देख करके बताइए। फिगर आपका सामने है, बॉडी, क्लैंप, ऊपरी ब्लेड, निचली ब्लेड। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा क्लैंप। ये क्या है? क्लैंप भाग है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि शीट मेटल के कार्य में ग्रोवर का उपयोग क्या है? शीट मेटल के कार्य में ग्रोवर का उपयोग क्या है? ऑप्शन आपका सामने है, सिम को रिलीज करना, सिम को कंप्रेशन करना, सिम को क्लोज करना, सिम ऑपरेशन के दौरान स्ट्रेस से राहत। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा सिम को क्लोज करना। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि हल्की असेंबली के काम में कौन से रिवेट का, आगे मैं बताता हूँ, हल्की असेंबली के काम में कौन से रिवेट का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, pan head rivet, snap head rivet, counter sunk rivet, conical head rivet. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा conical head rivet. Option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि रिवेट हेड के दूसरे छोर को बनाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? रिवेट हेड के दूसरे छोर को बनाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, dolly, drift, rivet set, rivet snap. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा option number D, rivet snap. Option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है चलिए नजर आ रहा है सब। सीट मेटल वर्क में इस नोच का क्या नाम है? सीट मेटल वर्क में इस नोच का नाम क्या है? ऑप्शन आपका सामने है, नोच, तिरछी नोच जिसको स्लॉट नोच भी बोल सकते हैं, स्क्वायर नोच, या फिर ऑप्शन नंबर डी में है स्ट्रेट नोच, देख ले सकते हैं स्ट्रेट नोच। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा square notch, option number C हमारा correct answer, right answer square notch. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि पैनल विटिंग को होलो करने के लिए किस प्रकार के मैलेट का उपयोग किया जाता है? पैनल विटिंग को होलो करने के लिए किस प्रकार के मैलेट का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, ब्रास मैलेट, रबड़ के मैलेट, लकड़ी का मैलेट, वॉशिंग मैलेट। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा washing mallet, option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि इस रिवेटिंग में दोष क्या है? इस रिवेटिंग में दोष क्या है? ऑप्शन आपका सामने है, प्लेटों के बीच में वर, रिवेट हेड सेंटर में नहीं है, बहुत ज़्यादा अलाउंस दिया जाता है, प्लेट पर होल एक सीध में नहीं है। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर फटाफट बताइए। क्वेश्चन अभी फटाफट जस्ट अभी हुआ है तो आप लोग बता सकते हैं राइट आंसर क्या होगा। ये ऑप्शन जो हमारा है ऑप्शन नंबर डी, प्लेट पर होल एक सीधी में नहीं है, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि एक पक्ष के साथ एक सर्कल के चाप को बनाने के लिए किस स्टेक का उपयोग किया जाता है? एक पक्ष के साथ एक सर्कल के चाप को बनाने के लिए किस स्टेक का उपयोग किया जाता है? <clears throat> ऑप्शन आपका सामने है, फनक stake, hatchet stake, half moon stake, wick या वीक आयरन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा half moon stake, half moon stake, option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, सीट मेटल वर्क में इस सहायक टूल का नाम क्या है? सीट मेटल वर्क में इस सहायक टूल का नाम क्या है? तो आइए ऑप्शन की ओर हम लोग चलते हैं। देखिए ये जो हमारा फिगर है, फिगर दिया हुआ है <clears throat> और ऑप्शन नीचे दिया हुआ है, hatchet stake, funnel stake, half moon stake, round bottom stake. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप लोग फटाफट बताइए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी round bottom stake, option number D round bottom stake, option number D हमारा correct answer right answer. Figure को देख लीजिए बढ़िया से कौन सा है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है?
क्वेश्चन है शीट मेटल में इस ज्वाइंट का नाम क्या है? शीट मेटल में इस ज्वाइंट का नाम क्या है? शीट मेटल से ज्वाइंट किया गया है तो इस ज्वाइंट का नाम क्या है? ऑप्शन आपका सामने है grooved joint, pen down joint, knock up joint, double grooved joint. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा option number D, double grooved joint. Option number D हमारा correct answer right answer. Double क्या है, देखिए एक इधर से भी है और इधर से भी है, इसीलिए हमारा दो ज्वाइंट इसमें डबल किया गया है, इसलिए ऑप्शन डबल ग्रुप्ड ज्वाइंट कहा गया है इसे। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि स्निप की अधिकतम कटिंग क्षमता क्या है? स्निप की अधिकतम कटिंग संख्या क्षमता क्या है? ऑप्शन आपका सामने है 1.2 mm मोटाई, 2.0 mm मोटाई, 2.5 mm मोटाई, 3.0 mm मोटाई। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा 1.2 mm मोटाई। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है शीट मेटल वर्क में सहायक उपकरण का नाम क्या है? शीट मेटल वर्क में सहायक उपकरण का नाम क्या है? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए मैं बता रहा हूँ, दिखा रहा हूँ ऑप्शन। चलिए फिगर को देख लीजिए और क्वेश्चन को भी मैं एक बार दिखा देता हूँ कि शीट मेटल वर्क में सहायक उपकरण का नाम क्या है, बताइए। ये सहायक उपकरण का नाम क्या है? Funnel stake, hatchet stake, half moon stake, round bottom stake. तो फटाफट बताइए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा half moon stake. Option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, half moon stake correct answer right. चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो है कि रिवेट को अंतिम आकार देने के लिए किस रिवेटिंग टूल का उपयोग किया जाता है? रिवेट को अंतिम आकार देने के लिए किस रिवेटिंग टूल का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है drift, dolly, rivet set, rivet snap. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा rivet snap. Option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा कि इस रिवेटिंग दोष का नाम क्या है? इस रिवेटिंग दोष का नाम क्या है? तो चलिए फटाफट बताइए, रिवेट को देखिए और बताइए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, सैंक पर बहुत अधिक अलाउंस है। सैंक पर बहुत अधिक अलाउंस है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि रिवेटिंग में फ्लूइड टाइट जॉइंट बनाने के लिए प्रयुक्त टूल का नाम बताइए। रिवेटिंग में फ्लूइड टाइट जॉइंट बनाने के लिए प्रयुक्त टूल का नाम बताइए। ऑप्शन आपका सामने है drift, rivet snap, fullering tool, coiling tool. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा fullering tool. Option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि मोटी शीट्स को काटने के लिए प्रयुक्त उपकरण का नाम क्या है? मोटी शीट्स को काटने के लिए प्रयुक्त उपकरण का नाम क्या है? Wet snip, lever shear, straight snip, circle cutting machine. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा lever shear. Option number B correct answer right answer, option number B. चलिए फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा क्या राइट आंसर होगा सभी क्वेश्चन का, और अपने दोस्तों के साथ आप लोग शेयर जरूर कीजिए। अगर वीडियो नॉलेजेबल आप लोग को लग रहा है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए भाई, जल्दी फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए आप लोग। आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन को बढ़ाता है, जिससे कि और मैं आपके लिए बेहतर करने का तरकीब सोचता हूं दोस्तों। तो चलिए क्वेश्चन के ऊपर ध्यान देते हैं। क्वेश्चन है तीखे मोड़ जिसको बोलते हैं शॉर्प बेड्स बनाने के लिए किस स्टेक का उपयोग किया जाता है? तीखे मोड़ बनाने के लिए किस स्टेक का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है फनक stake, hatchet stake, harpoon stake, wick या विक आयरन। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा option number B hatchet stake. Option number B correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि इस स्टेक का नाम क्या है? फिगर को देख लीजिए, ये क्या है? स्टेक है। इस स्टेक का नाम क्या है बताना है भाई। तो चलिए ऑप्शन की ओर चलते हैं हम लोग। ऑप्शन है horse, wick iron, फनक stake, crossing iron. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो क्या होगा फटाफट बताइए आप लोग। ऑप्शन देखिए, फिगर को समझिए और बताइए क्या राइट आंसर होगा। Option number C फनक stake, option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है कि टीन की चादरों की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स का उपयोग किया जाता है? टीन की चादरों की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है resin, paste, zinc chloride, ammonium chloride. तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा zinc chloride. Option number C हमारा correct answer right answer zinc chloride. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे <clears throat> क्वेश्चन है कि रूफिंग और पैनलिंग के लिए सीट धातु के जोड़ में किस सिम का उपयोग किया गया है? रूफिंग और पैनलिंग के के लिए शीट धातु में जोड़ में किस सीम का उपयोग किया गया है? ऑप्शन आपका सामने है, lap seam, double seam, grooved seam, double grooved seam. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर हमारा होगा double grooved seam. Option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि रिवेट इंटरफेरेंस क्या है? रिवेट इंटरफेरेंस क्या है? चादर की मोटाई, रिवेट का व्यास, हेड बनाने के लिए लंबाई, रिवेटिंग के लिए आवश्यक कुल रिवेट लंबाई। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, हेड बनाने के लिए लंबाई। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि एक्स के रूप में चिन्हित छेद का उद्देश्य क्या है? एक्स के रूप में चिन्हित जो हमारा छेद है, हॉल है, उसका उद्देश्य क्या है? तो आप लोग तो देख ही रहोगे फिगर को, और इस देखिए यहाँ पे एक्स जो है दर्शाया हुआ है और हॉल जो है उसका उद्देश्य क्या है। चलिए ऑप्शन की ओर चलते हैं। क्रैक को बंद करना, अगला ऑप्शन इधर है, इधर मैं दिखाता हूँ आपको। आसानी से बेंडिंग करने के लिए अच्छी उपस्थिति बनाओ, सिरों के बीच निकासी की अनुमति दे। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इधर है, देख सकते हैं यहाँ पे क्रैक को बंद करना, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, क्रैक को बंद करना। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है कि दोषपूर्ण रिवेटिंग के कारण क्या है? दोषपूर्ण रिवेटिंग के कारण क्या है? ये जो रिवेटिंग किया गया इसमें जो दोष दिख रहा है ये कारण क्या है हमारा? तो आइए ऑप्शन की ओर चलते हैं। प्लेटों के बीच में बर बहुत अधिक अलाउंस दिया जाता है, प्लेटों का अनुचित जुड़ाव, बहुत ज़्यादा अलाउंस दिया जाता है। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा प्लेटों को अनुचित जुड़ाव, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। देख सकते हैं यहाँ पे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है, साइड किनारे से पहली रिवेट की दूरी कैसे निर्धारित की जाती है? साइड किनारे से पहली रिवेट की दूरी कैसे निर्धारित की जाती है? ऑप्शन आपका सामने है, यानी फार्मूला है ये, याद रखिएगा। 3 गुने रिवेट का व्यास, 2 गुने रिवेट का व्यास, 2.5 गुने रिवेट का व्यास, 3.5 गुने रिवेट का व्यास। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो आता है जिनको फटाफट बताइए कमेंट बॉक्स में क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर जो हमारा होगा वो होगा 2 गुने रिवेट का व्यास, ऑप्शन नंबर बी हमारा correct answer right answer, 2 into dia of rivet, option B. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि हाथ कर्तनी मशीन में एक्स के रूप में चिन्हित भाग क्या है? हाथ कर्तनी मशीन में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? तो आइए चलते हैं फिगर की ओर, चलिए, और ऑप्शन की ओर। <clears throat> Figure आप देख लीजिए बड़ी तरीके से, जिसमें एक्स से दर्शाया हुआ है, ये हमारा फिगर है और इसमें एक्स से जो दर्शाया हुआ है तो उसका नाम पूछा गया है। क्लैंप, लीवर आर्म, निचला ब्लेड, ऊपरी ब्लेड। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा option number B, lever arm. ये क्या है? लीवर आर्म है। यहाँ से जो दर्शाया गया हमारा वो क्या है? लीवर आर्म है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। शीट मेटल वर्क में स्टेक का क्या लाभ है? शीट मेटल वर्क में स्टेक का क्या लाभ है? तेज करना, सहायता प्रदान करना, स्टेट ऑफ वर्क पीस, उपकरणों को नुकसान से बचाएं। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा सहायता प्रदान करना। ऑप्शन नंबर बी हमारा correct answer right answer, supporting, सहायता करना। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि रिवेट में एक्स के रूप में चिन्हित उपकरण क्या है? रिवेट में एक्स के रूप में चिन्हित उपकरण क्या है? चलिए इसमें भाग को आप देख लीजिए, एक्स जो हमारा यहाँ पे दर्शाया हुआ है इस भाग का बताना है। Dolly, rivet set, fullering tool, caulking tool. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा caulking tool. Option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, कॉकिंग टूल। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि इस रिवेटिंग में क्या दोष है? इस रिवेटिंग में क्या दोष है? तो आइए फिगर देखने के बाद ही पता चलेगा कौन सा रिवेटिंग है। चलिए आ गया सामने। अब इस रिवेटिंग में दोष बताना है। ऑप्शन आपका सामने है, बहुत कम अलाउंस, प्लेटों के बीच बर, प्लेट में छेद लाइन में नहीं है, या फिर रिवेट बॉडी। तो क्या राइट आंसर होगा? चलिए आप लोग रिवेट बॉडी लंबवत नहीं है, तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा बहुत कम अलाउंस है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि रिवाइज्ड एज प्लेट को दबाकर द्रव तंग संयुक्त बनाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? देख सकते हैं क्वेश्चन कि रिवाइज एज प्लेट को दबाकर द्रव एज तंग संयुक्त बनाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, dolly, drift, caulking tool, fullering tool. तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा fullering tool. Option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि विभिन्न प्रकार के हेम और सीम बनाते समय अलाउंस की आवश्यकता क्यों होती है? विभिन्न प्रकार के हेम और सीम बनाते समय अलाउंस की आवश्यकता क्यों होती है? ऑप्शन आपका सामने है, अच्छी दिखावट के लिए, किनारों को नुकसान से बचाने के लिए, सीम पर ओवरलैपिंग को रोकने के लिए, सही आकार बनाए रखें और ताकत में सुधार के लिए। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा सही आकार बनाए रखें और ताकत में सुधार के लिए। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि जोड़ और शोल्डर के लिए कौन सी धातु सीट सबसे आसान है? जोड़ और शोल्डर के लिए कौन सी धातु की सीट सबसे आसान है? चलिए ऑप्शन आपका दिया हुआ है, पहला टिन प्लेट, अगला ऑप्शन इधर है लीड, जस्ता लोहा, स्टेनलेस सीट। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा जस्ता लोहा, galvanised iron. Option number C हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा है कि सीट मेटल के काम में कौन सी धातु बहुत नरम और भारी होती है? सीट मेटल के काम में कौन सी धातु बहुत नरम और भारी होती है? ऑप्शन आपका सामने है लीड, काला लोहा, एल्युमिनियम, तांबा की सीट। तो क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा, सही विद्यार्थी फटाफट बताइए आप लोग क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर जो हमारा होगा वो होगा option number A correct answer right answer दोस्तों, लीड। क्या होगा? लीड। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। तो राइट आंसर क्या था दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा था लीड, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि कौन सी धातु की सीट पानी और मौसम के संपर्क को झेल सकती है? कौन सी धातु की सीट पानी और मौसम के संपर्क को झेल सकती है? ऑप्शन आपका सामने है black iron, copper sheet, stainless sheet, जस्ता लोहा। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा? राइट आंसर जो हमारा होगा वो होगा option number D correct answer right answer दोस्तों, जस्ता लोहा। एल्यूमिनियम गैल्वेनाइज जो क्या हुआ रहता है वो संपर्क को मौसम को झेल सकता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा है वो है कि रिवेटिंग ऑपरेशन में ड्रिफ्ट का उद्देश्य क्या है? रिवेटिंग ऑपरेशन में ड्रिफ्ट का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन आपका सामने है रिवेट को पोजीशन में रखना, धातु से धातु का जोड़ बनाना, रिवेट करने वाले छिद्र को एक सीध में रखना, रिवेट सिरे को नुकसान से बचाना। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा रिवेट करने वाले छिद्र को एक सीध में रखना। ऑप्शन नंबर सी हमारा correct answer right answer. Riveting operation में ड्रिफ्ट का उद्देश्य क्या है? रिवेट करने वाले छिद्र को एक सीध में रखना। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि रिवेटिंग में एक्स के रूप में चिन्हित टूल का नाम बताइए। रिवेटिंग में एक्स के रूप में चिन्हित टूल का नाम बताइए। ये रिवेटिंग जो हमारा है और ये जो भाग है, इस एक्स जो दर्शाया गया है इस भाग का इस टूल का नाम बताना है। तो चलिए ऑप्शन को चलते हैं। ड्रिफ्ट, रिवेट स्नैप और दो ऑप्शन हमारा उधर है जो दिखाता हूँ मैं आपको, कॉकिंग टूल, फुलरिंग टूल। तो क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा क्या होगा, फटाफट आप लोग बताइएगा। राइट आंसर जो हमारा होगा वो होगा fullering tool, fullering tool. Option number D हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि कौन सा हथौड़ा रिवेटिंग के लिए उपयुक्त है? कौन सा हमर रिवेटिंग के लिए उपयुक्त है? ऑप्शन आपका सामने है, प्लास्टिक का हथौड़ा, बॉल पिन हथौड़ा, क्रॉस पिन हथौड़ा, स्ट्रेट पिन हथौड़ा। हथौड़ा को क्या बोलते हैं? हमर। याद रखिएगा, हमर बोलते हैं। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा क्या होगा दोस्तों? वो होगा बॉल पिन हमर। कौन सा हथौड़ा रिवेटिंग के लिए उपयोग होता है? तो बॉल पिन हमर होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए I hope सभी को क्लास करने में अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को जरूर बजा लीजिएगा, इसलिए कि सभी नोटिफिकेशन मेरा पाने के लिए और सबसे पहले घंटी को दबाना बहुत ज़रूरी है। देर किस बात की, तो चलिए फटाफट घंटी को दबाइए और क्लास का पूरा पूरा लाभ लीजिए। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बाय बाय।